क्योंकि आज दक दुनिया ये मानती जी कि एक भी शब्द बिना बोले हम अपनी बात एक्स्प्रेस नहीं कर सकते तब हमारे साथ से चारली चैपलिन जिनोंने एक भी शब्द बिना बोले सारी दुनिया को इंटरेटेंड किया आज भी दुनिया जब ये मानती है कि सिफ और ते अच्छा खाना बना सकती है हमारे सामने संजीव कपूर जिन्नोंने पूरी दुनिया को भारत का स्वाथ चखाया आज भी अगर दुनिया ये मानती है कि अकेले इंसान से कुछ नहीं हो सकता हमारे सामने महात्मा गांधी जो अकेले चले थे और पूरा देश उनके पीछे चला था आज भी दुनिया अगर ये मानती है कि दनवान बनने के लिए दनवान गर में पैदा होना जरूरी है हमारे सामने दिरुबाई अंबानी जिन्नोंने पूरी दुनिया को एक सपना दिखाया कर लो दुनिया मुट्थी में और आज रिलाइंस इंडस्ट्री वर्ड की और इंडिया की सबसे बड़ी इंडस्ट्री है आज भी दुनिया अगर ये मानती है कि हम कम ज्यादा एज में कुछ नहीं कर सकते हमारे सामने अमिता बच्चन जो आज भी एक साल में तीन ब्लॉकबस्टर मुवीज देते आज भी बॉलिवुड का बाच्चा है अगर आज तक दुनिया ये मानती थी कि हम सिब दर्ती पे रहने के लिए बने है हमारे सामने नील आमस्रोंग जो चंद्र पे जाके आए आज तक हम ये जानते है कि हम क्या है हम क्या बन सकते है